सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन जरूर प्रेस करें जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। नमस्कार, मेरा नाम मुकुल है और asset yogi में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये वीडियो एक सीरीज का पार्ट है जिसमें हम valuation ratios डिस्कस कर रहे हैं। हमने अपने पिछले दो वीडियोस में pe ratio और peg ratio को समझा था, जिसमें हमने ये देखा था कि एक शेयर का आप सही प्राइस उसकी अर्निंग्स या उसके प्रॉफिट्स को एनालाइज करके कैसे निकाल सकते हैं। अगर आपने ये दोनों वीडियोस नहीं देखे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इनको देख लीजिए पहले, लिंक्स नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब देखिए, कई बार अर्निंग्स को एनालाइज करना मुश्किल हो जाता है, स्पेशली जब सडनली किसी साल में मान लीजिए किसी कंपनी की अर्निंग्स एकदम से बहुत कम हो गई या फिर नेगेटिव में चली गई, और हो सकता है कि आने वाले टाइम में उसका फ्यूचर आउटलुक काफी अच्छा हो, वो हमेशा लॉसेज ना बनाती रहे। तो ऐसे केस में प्राइस अर्निंग रेशो या peg ratio से आपको एक स्टॉक एनालाइज करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे केस में price to book value आपको काम आती है एक शेयर का सही प्राइस निकालने के लिए। अब book value क्या होती है? देखिए, अगर मैं आपको आसान भाषा में कहूं तो book value, अगर आप किसी कंपनी के सारे एसेट्स को नीलाम कर देते हैं, बेच देते हैं और बाकी की सारी लायबिलिटीज पे कर देते हैं, तो जो पैसा बचता है उसी को हम book value कहते हैं। तो जब हम price to book value की बात करते हैं, प्राइस मतलब शेयर प्राइस, वो हो गया आपका market value. तो हम market value और book value के अंदर एक रिलेशन एस्टैब्लिश करने की कोशिश करते हैं, यानी कि शेयर का जो प्राइस है वो book value के मुकाबले कितना गुना है। तो इस वीडियो में हम price to book value की कैलकुलेशन समझेंगे, इंटरप्रेट आपको कैसे करना है price to book value को, और साथ में हम ये भी देखेंगे कि आप ऑनलाइन किसी भी कंपनी की price to book value कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। चलते हैं सीधा ब्लैक बोर्ड की तरफ। तो PB ratio निकालने के लिए सबसे पहले हमें book value समझना होगा। कोई भी कंपनी के जो नेट एसेट्स होते हैं as per books of accounts, उसी को हम book value कहते हैं। नेट, नेट एसेट्स क्या हैं? कंपनी के जितने भी टेंजिबल एसेट्स हैं उसमें से आप लायबिलिटीज माइनस कर दीजिए, आपको book value मिल जाएगी। इसको हम कंपनी की नेटवर्थ भी कह सकते हैं या फिर शेयर होल्डर्स इक्विटी भी कह सकते हैं कि शेयर होल्डर्स की शेयर्स की कितनी वैल्यू बन रही है अकाउंटिंग के हिसाब से। अब ये जो टेंजिबल एसेट्स हैं, आप ये ध्यान दीजिए, यहाँ पे आपको सिर्फ टेंजिबल एसेट्स लेने हैं। इनटेंजिबल एसेट्स जैसे कि ब्रांड, टेक्नोलॉजी, इन सब की आप वैल्यू नहीं लगा सकते हैं अकाउंट्स के अंदर, वो नहीं लेने हैं। टेंजिबल एसेट्स आपके कौन से होते हैं? फिक्स्ड एसेट्स होते हैं जैसे कि plant and machinery, land, buildings वगैरह, प्लस उसके अंदर आप करंट एसेट्स ऐड कर देते हैं तो आपको टेंजिबल एसेट्स मिल जाते हैं। उसमें से आप लायबिलिटीज माइनस करेंगे तो आपको book value मिल जाएगी। एक एग्जांपल से समझते हैं इसको। लेट से एक कंपनी के टोटल एसेट्स, यहां पे मैं एसेट्स लिख लेता हूं, यहां एसेट्स लिख लेते हैं। लेट से टोटल कंपनी के जो टेंजिबल एसेट्स हैं वो 20 करोड़ के हैं और इसको फाइनेंस करने के लिए लेट से 5 करोड़ के लोन लिए गए हैं, तो ये लोन बेसिकली लायबिलिटीज बन गए। तो मैं यहां अज्यूम कर रहा हूं कि टोटल लायबिलिटीज इस कंपनी की 5 करोड़ की हैं। तो यहां पे जो बैलेंस बच गया 15 करोड़, ये होता है आपका शेयर होल्डर्स इक्विटी।
इसको हम नेटवर्थ भी कहते हैं और यही आपका Book Value ऑफ कंपनी बन जाता है। तो यहाँ पे Book Value ऑफ कंपनी कितना हो गया, टोटल टेंजिबल एसेट्स देखे थे हमने 20 करोड़ के, इसमें से हम ये लायबिलिटीज माइनस कर देंगे 5 करोड़ की, तो ये कितना बन गया आपका 15 करोड़ के Book Value बन गई टोटल कंपनी का। अब इसके बाद हमें क्या करना है, हमें इस कंपनी का Book Value पर शेयर निकालना है। तो Book Value पर शेयर का क्या फॉर्मूला है, टोटल Book Value आपने ये जो निकाली, इससे इसको आप नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड कर देंगे। लेट अस अज्यूम कि इस कंपनी के टोटल नंबर ऑफ शेयर्स 10 लाख के हैं, तो आप Book Value आपने कितनी निकाली 15 करोड़ की, इसको आप 10 लाख से डिवाइड कर देंगे अगर, तो आपको एक शेयर की Book Value मिल जाएगी। वो कितनी बनी आपकी 150 रुपए एक शेयर की Book Value बन गई। अब हम आ जाते हैं अपने PB ratio के फॉर्मूले पे। PB ratio का फॉर्मूला है आपका share price divided by book value per share. Share price क्या है, आज की डेट में करंट मार्केट प्राइस जो चल रहा है उस कंपनी के शेयर का मार्केट में, चाहे सेंसेक्स या निफ्टी पे अगर आप देख रहे हैं तो वो आप यहाँ पे शेयर प्राइस लेंगे, उसको आप डिवाइड कर देंगे Book Value पर शेयर से। लेट से आज की डेट में इस कंपनी का 200 रुपए का शेयर चल रहा है, इसको आप डिवाइड कर देंगे 150 रुपए जो इसकी करंट Book Value है। यहाँ पे ये वैल्यू अगर आप निकालेंगे तो ये 1.33 निकल के आ जाएगी। इसका एक दूसरा फॉर्मूला भी हो सकता है, आप सीधा सीधा कंपनी की जो टोटल market value है उसको टोटल Book Value से भी डिवाइड कर सकते हैं। ये टोटल market value क्या है, कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन ऑन सेंसेक्स या फिर निफ्टी। मार्केट कैपिटलाइजेशन हम कैसे निकालते हैं, इसके ऊपर भी मैं काफी वीडियोस में बात कर चुका हूं। आप सीधा सीधा जो कंपनी का शेयर प्राइस है 200 रुपए का, उसको आप नंबर ऑफ शेयर्स यानी कि 10 लाख से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल कंपनी की वैल्यू आपको मिल जाएगी जो मार्केट के हिसाब से लग रही है, मतलब लोग उसकी कितनी वैल्यू लगा रहे हैं, कितनी निकल के आ गई है आपकी 20। तो यहां पे पीबी वैल्यू आपकी कितनी लगी, 20 करोड़ आपने market value निकाली divided by total book value आप यहां लिख लेंगे कंपनी की 15 करोड़ की, तो यहां पे भी आपको PB ratio मिल जाता है 1.33 का। तो यहां से आप दोनों में से कोई भी फॉर्मूला यूज कर सकते हैं PB ratio निकालने के लिए, पर मेन इंपॉर्टेंट बात है कि इसका मतलब क्या है। इसका मतलब यह है Book Value से ज्यादा market value लग रही है कंपनी की, क्योंकि ये मोर देन वन निकल के आ रहा है। कितनी ज्यादा लग रही है, देखिए ये 15 करोड़ है, ये 20 करोड़ है, दैट मींस 5 करोड़ का प्रीमियम पे करने के लिए तैयार है मार्केट इस कंपनी का। Book Value मतलब जितने एसेट्स की वैल्यू है वो तो खाली 15 करोड़ की है, लेकिन मार्केट इसको 20 करोड़ का देने के लिए तैयार है। तो ये जो 5 करोड़ का प्रीमियम है जो मार्केट दे रही है, ये क्यों दे रही है, ये हमारा नेक्स्ट सवाल निकल के आता है। तो इसके मेनली दो रीजंस होते हैं। पहला तो मार्केट का जो परसेप्शन है वो हो सकता है काफी अच्छा हो, कंपनी की ग्रोथ हो सकता है फ्यूचर में काफी अच्छी हो, इस वजह से मार्केट का में प्रीमियम देने को तैयार है कंपनी। दूसरा, इनटेंजिबल एसेट्स की तो हमने वैल्यू लगाई नहीं। Book Value के अंदर आपने ध्यान दिया होगा हमने सिर्फ टेंजिबल एसेट्स की बात करी थी कि उसके पास प्लांट एंड मशीनरी कितनी है, लैंड, बिल्डिंग्स वगैरह कितना है।
इसके अंदर इंटेंजिबल एसेट्स नहीं आते हैं, जैसे ब्रांड की भी एक वैल्यू है, उसके पास हो सकता है कंपनी के पास कोई टेक्नोलॉजी हो, कॉपीराइट्स हो, पेटेंट हो, ट्रेडमार्क्स हो, उनकी भी एक वैल्यू है। एम्प्लॉयज़ भी काफ़ी वैल्यू क्रिएट करते हैं, लेकिन एम्प्लॉयज़ की वैल्यू आप Book Value में थोड़ी ले रहे हैं। लीडरशिप की एक वैल्यू होती है, स्ट्रैटेजी की एक वैल्यू होती है, वो आपकी Book Value के अंदर रिफ्लेक्ट नहीं होती, इसीलिए मार्केट उसकी वैल्यू ज़्यादा लगा रही है Book Value से। तो अब हमारा दूसरा सवाल उठता है कि ये PB ratio फिर हमें यूज कहाँ करना है। जितनी भी एसेट हैवी इंडस्ट्रीज हैं जो ज़्यादातर एसेट्स पे डिपेंड करती हैं, वहां आपको PB ratio यूज करना है जनरली, क्योंकि वहां पे pe ratio कई बार लिमिटेड हो जाता है। हमने अपने pe ratio वाले में बात भी करी थी कि कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज होती हैं जो काफ़ी साइक्लिकल होती हैं, जहां पे pe ratio काफ़ी काम में नहीं आता है। ऐसे केस में आप PB ratio जरूर देख सकते हैं। जैसे कि ऑयल इंडस्ट्री है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, यहाँ पे प्लांट एंड मशीनरी काफ़ी ज़्यादा होती है, लैंड बिल्डिंग्स वगैरह, इंफ्रास्ट्रक्चर है, रियल एस्टेट इंडस्ट्री है, यहाँ पे आपको हमेशा Book Value एसेट्स की काफ़ी ज़्यादा मिलेगी। अब Book Value अगर डिनोमिनेटर में ज़्यादा होगी तो नेचुरल सी बात है कि यहाँ पे आपको PB ratio हमेशा ऐसी इंडस्ट्रीज में कम मिलेगा। तो यहाँ पे एसेट हैवी इंडस्ट्रीज के अंदर आपको एक और बात ध्यान देनी है कि जो क्वालिटी ऑफ एसेट्स हैं वो कैसे हैं, क्या वो अप्रिशिएटिंग एसेट्स हैं। अप्रिशिएटिंग एसेट्स कौन से होते हैं, जैसे कि लैंड एक अप्रिशिएटिंग एसेट है, गोल्ड एक अप्रिशिएटिंग एसेट है, कुछ इन्वेस्टमेंट्स हो सकते हैं कंपनी के जो अप्रिशिएटिंग हो, या फिर कंपनी के पास डिप्रिशिएटिंग एसेट्स भी हो सकते हैं, जैसे कि प्लांट एंड मशीनरी, ये डिप्रिशिएटिंग एसेट है। तो Book Value से हमें यह पता चल जाता है कि अगर कंपनी बिकती है बाई चांस किसी रीजन से, तो लायबिलिटीज पूरी करने के बाद शेयर होल्डर्स के अंदर कितना पैसा बटेगा। इसीलिए Book Value काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है और इसीलिए PB ratio भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जितना प्राइस हम पे कर रहे हैं क्या वो बहुत ज्यादा पे कर रहे हैं Book Value से। और दूसरा एक और बात का आपको ध्यान देना चाहिए कि PB ratio अगर लेस देन वन है, दैट मींस जो मार्केट का प्राइस है वो लेस देन Book Value हो गया है। तो ऐसा क्यों हो रहा है, ये थोड़ा रेयर केस होता है। अगर ऐसा हो रहा है तो आपको ध्यान देना है कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्या मार्केट में न्यूज़ बहुत खराब आ रही है किसी कंपनी के बारे में। तो ऐसे केस में आपको जरूर सचेत हो जाना चाहिए जब प्राइस जो है मार्केट प्राइस वो Book Value से भी कम हो जाए। तो यहाँ पे हमने एसेट हैवी इंडस्ट्रीज की बात कर ली। अब सवाल उठता है कि ये PB ratio यूजफुल कौन सी इंडस्ट्रीज में नहीं है। सर्विस इंडस्ट्री है या टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री है जहां पे एसेट्स ज्यादा यूज नहीं होते, वहां पे इंटेंजिबल एसेट ज्यादा होते हैं, जैसे कि ब्रांड, टेक्नोलॉजी, कॉपीराइट्स, एम्प्लॉइज उनके मेन एसेट होते हैं। तो यहां पे आपको हमेशा PB ratio काफी हाई मिलेगा, क्योंकि यहां पे Book Value जो होती है इन इंडस्ट्रीज की वो काफी लो होती है यहां पे, क्योंकि टेंजिबल एसेट्स ही बहुत कम है। तो ऐसे केसेस में आपको PB ratio से ज्यादा अच्छा इंसाइट नहीं मिल पाएगा। तो ऐसे केस में आपको pe ratio देखना है। अब पीबी, pe ratio के बारे में मैं एक ऑलरेडी डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूं, वो आप जरूर देख सकते हैं। तो आई थिंक आपको PB ratio कैलकुलेट कैसा करना है, इंटरप्रेट कैसे करना है, ये समझ में आ गया होगा। अब क्विकली हम देख लेते हैं कि ऑनलाइन आप PB ratio कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने रिलायंस इंडस्ट्रीज के फाइनेंशियल्स निकाले हैं इंडिया इन्फोलाइन वेबसाइट से। आप सर्च में जाके किसी भी कंपनी के स्टॉक्स निकाल सकते हैं यहाँ पे एनालाइज करने के लिए। अब यहाँ पे हम ओवरव्यू में गए हैं, यहाँ पे हमें देखिए करंट मार्केट प्राइस दिख रहा है, तो ये तो हमारा शेयर प्राइस हो गया और हमें यहाँ पे साथ में Book Value भी मिल रही है। तो आप सीधा 1162 को 510 से डिवाइड करेंगे तो आपको PB ratio मिल जाएगा। It is as simple as that. अब दूसरा हमारे लिए इंपॉर्टेंट काम क्या है कि हमें इस PB ratio को कंपेयर भी करना है। सीधा पीयर कंपैरिजन में हम जाएंगे और ये देखिए यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज के जितने भी कॉम्पिटिटर्स हैं उन सब की वैल्यूज दिख रही हैं। यहाँ पे करंट मार्केट प्राइस दिख रहा है, पी रेशो दिख रहा है, मार्केट कैप दिख रहा है और बाकी की काफ़ी सारे पैरामीटर्स दिख रहे हैं। हम मेनली किस चीज़ में इंटरेस्टेड हैं, करंट मार्केट प्राइस और Book Value में। यहाँ पे Book Value मेरे ख्याल से लास्ट फाइनेंशियल ईयर की दिख रही है और जो हमने पहले देखी थी वो करंट Book Value होगी, इसीलिए थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा है। हमने वहाँ पे 510 देखा था, यहाँ 496 दिखा रहा है, बट नॉनदलेस ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। हम यहाँ पे कंपेयर कर लेते हैं तो यहाँ पे जो भी वैल्यू है वो सेम ही फाइनेंशियल ईयर की होंगी मेरे हिसाब से। तो यहाँ पे हम एक बार क्विक कंपैरिजन करके देखते हैं। तो अगर हम यहाँ पे, मैं अगर PB ratio निकालूं सबकी, तो हम क्या करेंगे, 1162 को मैं यहाँ 496 से डिवाइड करूंगा तो यहाँ PB ratio निकल के आएगा रिलायंस का 2.34। आईओसीएल के अंदर मैं 136 को 114 से डिवाइड करूंगा तो यहाँ निकल के आएगा 1.19। और सिमिलरली बीपीसीएल का मैंने कैलकुलेट किया है 1.89 निकल के आता है book value, sorry PB ratio. और यहाँ पे एच, एचपीसीएल का जो निकल के आता है वो 1.35 निकल के आता है। अब ये चार कंपनीज को जब हम कंपेयर करते हैं तो देखिए यहाँ पे रिलायंस काफ़ी स्टैंड आउट हो रहा है, यहाँ पे PB ratio काफ़ी ज़्यादा निकल के आ रहा है। यहाँ पे इन सब का PB ratio less than 2 है, इनफैक्ट ज़्यादातर तो, अ, 1.5 से भी कम है। दैट मीन्स कि मार्केट में पीबी के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम दे रही है, Book Value के हिसाब से 2.34 टाइम्स मार्केट उसको वैल्यू दे रही है रिलायंस को। तो ऐसा क्यों कर रही है? मेनली देखिए रिलायंस इंडस्ट्रीज के अंदर खाली रिफाइनिंग के अलावा अब जियो भी आ गया है, ये मेनली कंसोलिडेटेड फिगर्स हैं। तो यहाँ कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट्स के हम हिसाब से हम देख रहे हैं तो रिलायंस इंडस्ट्रीज का जो शेयर प्राइस है जियो की वैल्यूएशन को भी कंसिडर कर रहा है। तो इसी वजह से मैं कहूंगा कि ये एकदम सही कंपैरिजन नहीं है। तो हमें शायद ऐसी कंपनी से कंपेयर करना चाहिए, खाली हम ये तीन कंपनीज को तो कंपेयर कर सकते हैं, बट आई थिंक रिलायंस यहाँ पे थोड़ा सा स्टैंड आउट कर रहा है, इसको हम एग्जैक्ट कंपेयर नहीं कर सकते हैं। बट आई थिंक आपको ये समझ में आ गया होगा कि PB ratio आपको कंपेयर कैसे करनी है, कैलकुलेट कैसे करनी है और ऑनलाइन आपको कैसे चेक करनी है।
उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर लें। अगर आपके कुछ सजेशंस हैं या आप कोई टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हैं फ्यूचर वीडियोस के लिए, या आप अपना कोई भी विचार शेयर करना चाहते हैं कम्युनिटी के साथ, तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। मैं हर रोज फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट रिलेटेड इंटरेस्टिंग टॉपिक्स यहाँ पे शेयर करता रहता हूँ इस चैनल पे। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए।